यही सवाल आपके भी मन में रहता है ना, english बोलना कैसे सीखें। गाइस बहुत ही आसान है, अगर आप इस वीडियो में एंड तक बने रहते हैं तो इस सवाल का जवाब आपको आज ही मिल जाएगा और आज ही आप तकरीबन थाउजेंड sentences गाइस, हज़ार sentences खुद से बोल पाएंगे, ये मैं आपसे प्रॉमिस कर सकती हूँ। सो गाइज इसके लिए आपको क्या करना है, फॉर्म शॉर्ट sentences, छोटे छोटे sentences बनाइए। कैसे छोटे छोटे sentences? क्योंकि देखिए शुरुआत में आप बहुत बड़े बड़े sentences नहीं बना पाएंगे। मैं आपको झूठी उम्मीद नहीं दूंगी कि आप बस पहले ही दिन से बड़े बड़े sentences बना लेंगे, बस आपको english आ जाएगी। गाइस आपको पहले दिन क्या करना है, आपको छोटे छोटे शॉर्ट sentences बनाने। कैसे sentences? जैसे आप बोलते हो यहाँ आओ, राइट, तो आप हिंदी में बोलते हैं यहाँ आओ, और english में क्या है, सिंपल सा है, पहले इसकी english लिख देते हैं फिर इसकी english है। तो आप क्या बोलेंगे, आओ की english कम और यहाँ के लिए बोल देंगे आप हियर। या फिर आपको बोलना हो इसे करो, ठीक, क्या बोलना है, इसे करो, तो फिर से वही करेंगे, पहले इसकी english डू और फिर इसे के लिए दिस, सिंपल। इसी तरीके से वहाँ जाओ, जाओ की english गो, वहाँ की english देयर, सिंपल है। मेरा कुल मिलाकर ये कहने का मतलब है कि जहां आप आदेश देते हैं, जहां आप प्रार्थना करते हैं, जब आप किसी से कुछ करने को कहते हैं, तो आप ऐसे ही sentences बोलते हैं जिसमें आप सब्जेक्ट की कोई चिंता ही नहीं करते कि सब्जेक्ट क्या है, क्योंकि सब्जेक्ट जो है वो है यू, ठीक, जो कि हिडन है, छुपा हुआ है, इसे बोलने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको अगर पूरा करेंगे तो हो जाएगा you come here, but you बोलने की ज़रूरत ही नहीं है। ऐसे आप हज़ारों sentences चुटकियों में बना सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ आपको आना क्या चाहिए, ये वर्ब, ठीक, क्रिया की english आनी चाहिए कि क्रियाएं जो हैं इन्हें आप english में क्या बोलते हैं। करना, सोना, उठना, बैठना, ये सब क्रियाएं हैं और ऑलमोस्ट आपको ये सभी आसानी से आते भी हैं। तो कुल मिला के क्या ध्यान में रखना है कि आपको english में पहले वर्ब यूज़ करना है और फिर जो दूसरे वर्ड्स हैं उन्हें यूज़ करना है। हिंदी में आप दूसरे वर्ड्स पहले रख रहे हैं, बाद में वर्ब यूज़ कर रहे हैं, बट english में वर्ब से ही शुरुआत कर देनी है। अब एक बात का और ध्यान रखना है, अगर आपको बोलना है ये मत करो, तो जब भी आपको मत करो बोलना हो, मतलब ऐसा ना करो, ये सेंस है, तो आप डोंट का यूज़ कर लें, ठीक। तो डोंट के बाद आपको क्या करना है, फिर वही वर्ब यूज़ करनी है। करो की english डू, डोंट डू, ये की English this, don't do this. वहाँ मत जाओ, क्या बोलेंगे, डोंट जाओ की english गो, वहाँ की English there, don't go there. Don't find me, मुझे मत ढूंढो, don't find me. Don't listen to him, उसकी बात मत सुनो, डोंट लिसन टू हिम। तो आसान है ना, ऐसा करो वर्ब के साथ शुरुआत कर दिया, ऐसा मत करो डोंट और फिर वर्ब के साथ शुरुआत कर दी। मतलब बहुत ही आसानी के साथ आप अब सभी sentences बना सकते हैं इस तरीके के। गाइज इसी तरीके के 50 sentences आज की इस वीडियो में मैं लेकर आई हूँ ताकि आप प्रैक्टिस कर सके। मतलब मैं आपसे जो कह रही हूँ कि आज ही आप 1000 sentences फॉर्म कर सकते हैं, तो पहले मैं आपकी प्रैक्टिस कराना चाह रही हूँ। प्रैक्टिस कैसे करना है, मैं english में सेंटेंस को दो बार बोलूँगी। पहली बार आप खुद से सुनिएगा उसको ध्यान से और दूसरी बार साथ में बोलिएगा, इससे आपकी प्रैक्टिस बिल्कुल अच्छे से हो जाएगी। बस ऐसे ऐसे करके आपको पूरी वीडियो देख लेनी है। वीडियो छोटी सी है, पूरा देखें, प्रैक्टिस करें, यहीं पर काम खत्म नहीं होता। लेकिन क्योंकि इसके बाद आपको जितने भी वर्ब्स आते हैं, जितने भी क्रियाएं आती हैं, उस पर sentences खुद से फॉर्म करने हैं। आप फॉर्म कीजिए sentences, उन्हें अपनी डायरी में कहीं लिखिए या फिर इसी वीडियो में कॉमेंट सेक्शन में नीचे लिख दीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आगे क्या करना है, आपको आगे कौन से sentences की प्रैक्टिस करनी है मैं बताऊँ, तो प्लीज़ कॉमेंट सेक्शन में दिल मांगे मोर ज़रूर लिखिएगा ताकि मैं आगे का पार्ट लेकर आ सकूं। Guys, my name is Kanchan and you're watching me on English Connection. Let's get going. So our first sentence is उठाओ इसे, pick it up, pick it up. नीचे रखो इसे, put it down, put it down. बाहर फेंको इसे, throw it out, throw it out. समेटो इन्हें, tidy these up, tidy these up. मुझे घूरो मत, don't stare at me, don't stare at me. कहीं और देखो, look away, look away. नल खोल दो, turn the tap on, turn the tap on. नल बंद कर दो, turn the tap off, turn the tap off. Guys, क्या मैं इस वीडियो पर 5000 लाइक्स एक्सपेक्ट कर सकती हूँ? गाइस, अगर आप इस वीडियो पर 5000 लाइक्स देते हैं तो मैं इसका अगला पार्ट ज़रूर लेकर आऊँगी। उसे मत सुनो, don't listen to that, don't listen to that. यहाँ हमने दैट इसलिए यूज़ किया क्योंकि हम यहाँ पर कहना चाह रहे हैं, मान लीजिए आप कोई म्यूज़िक सुन रहे हैं या फिर न्यूज़ सुन रहे हैं तो उसे ना सुनें। झांको मत, डोंट पीप, डोंट पीप। पीछे घूमो, टर्न अराउंड, टर्न अराउंड। उसे परेशान मत करो, don't bother him, don't bother him. Phone उठाओ, pick up the phone, pick up the phone. उस पर हंसो मत, don't laugh at him, don't laugh at him. Laugh at ये आप साथ में तैयार कीजिएगा क्योंकि जब भी किसी पर हंसने की बात होती है तो हम एट का यूज़ करते हैं। मुझे निराश मत करो, don't disappoint me, don't disappoint me.
पढ़ाई पर ध्यान दो, focus on your studies, focus on your studies. Guys, अगर आप पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, उसे क्लिक करके सब्सक्राइब करें। उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि जो मैं रोज वीडियोस डाल रही हूँ उनमें से एक भी वीडियो आप मिस ना करें और आपको समय पर नोटिफिकेशंस मिल जाएं। उसे मत रोको, don't stop her, don't stop her. ऐसा कभी मत करना, never do so, never do so. इस बात को भूल जाओ, forget this matter, forget this matter. उसे चिढ़ाओ मत, don't tease her, don't tease her. उसे यहाँ बुलाओ, call him here, call him here. उसे डांटो मत, don't scold her, don't scold her. मुझे वापस कॉल करना, call me back, call me back. बस में चढ़ो, get on the bus, get on the bus. बस के साथ हम ऑन का यूज़ करते हैं। बस रोको, stop the bus, stop the bus. रोना बंद करो, स्टॉप क्राइंग, स्टॉप क्राइंग। इसे पकड़ो, होल्ड इट, होल्ड इट। गाइस, अगर आप चाहते हैं कि आपके साथ आपके फ्रेंड्स भी english में बात करें, आपके फैमिली मेम्बर्स भी english में बात करें, तो इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कर दीजिए। और जब आप शेयर कर रहे हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बता दीजिएगा कि मैंने इस वीडियो को शेयर किया है, I have shared this video with my friend और फैमिली, या जिसके भी साथ आप शेयर कर रहे हैं वो ज़रूर से लिख के बताइएगा। हार मत मानो, don't give up, don't give up. मुझसे वादा करो, प्रॉमिस मी, प्रॉमिस मी। इसे जल्दी ख़त्म करो, finish it soon, finish it soon. बस से नीचे उतरो, get off the bus, get off the bus. चप्पल बाहर निकाल दो, take the slippers out, take the slippers out. मेरी चिंता मत करो, don't worry about me, don't worry about me. छोड़ो, जाने दो, let it be, let it be. मुझे याद दिला देना, रिमाइंड मी, रिमाइंड मी। शर्माओ मत, don't feel shy, don't feel shy. यहाँ आप ये भी बोल सकते हैं डोंट बी शाई। मेरी बात सुनो, listen to me, listen to me. गुस्सा मत करो, don't lose your temper, don't lose your temper. मेरी मदद करो, help me out, help me out. इसे निगल जाओ, स्वॉलो इट, स्वॉलो इट। हाथ ऊपर करो, raise your hand, raise your hand. पानी गर्म कर दो, heat up the water, heat up the water. मुझे मत समझाओ, don't explain to me, don't explain to me.
अपना बैग उधर रख दो। Put your bag over there. Put your bag over there. समय पर आना। Come on time. Come on time. एक तरफ हो जाओ। Move aside. Move aside. Guys, इस वीडियो को देखने के बाद आप मेरे टेंस वाले वीडियो ज़रूर देखिएगा, क्योंकि एक घंटे में सभी टेंसेस क्लियर हो जाएंगे। क्योंकि ऐसे sentences बनाने के बाद आपको वैसे sentences, मतलब थोड़े बड़े sentences बनाने के लिए टेंसेस की मदद तो लेनी ही होगी। एक घंटे में कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा हमेशा के लिए और आप सभी sentences आसानी से बना पाएंगे। तो आप यहाँ आई बटन पर क्लिक करके भी देख सकते हैं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी। उसका रास्ता मत रोको। Don't block his way. Don't block his way. अपने बारे में बताओ। Tell me about yourself. Tell me about yourself. इसे लिख लो। Write it down. Write it down. सामने देखो। Look ahead. Look ahead. अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी, आई एम श्योर आप इसे अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करेंगे, क्योंकि आप अपनों की केयर करते हैं। I know guys कि जब आप शेयर करेंगे तो आप भी उनके साथ प्रैक्टिस करेंगे, वो भी प्रैक्टिस करेंगे और हम सब साथ में आगे बढ़ेंगे। मिलती हूँ आपसे अगले लेसन में। जय हिंद।